Bihar, Jharkhand और ओडिशा के रास्ते रेलवे एक नई ट्रेन का संचालन शुरू करने जा रही है। यह ट्रेन बंगलोर से पश्चिम बंगाल के लिए चलाई जाएगी। नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो अपडेट में हम बात करेंगे इस ट्रेन के डिटेल्स के बारे में। तो चलिए शुरुआत करते हैं इस वीडियो को। उससे पहले हमारे इस चैनल को नए किए हैं सब्सक्राइब तो कर लें सब्सक्राइब। भारतीय रेलवे की तरफ से बिहार, झारखंड और ओडिशा के रास्ते एक नई सुपरफास्ट स्पेशल ट्रेन चलेगी। यह ट्रेन कर्नाटक के बेंगलुरु रेलवे स्टेशन से चलाई जाएगी। एसएमवीटी बेंगलुरु से इस ट्रेन का संचालन ट्रेन नंबर 03404 के साथ पश्चिम बंगाल के मालदा टाउन रेलवे स्टेशन तक किया जाएगा, जिसमें कि यह ट्रेन वाया बिहार, झारखंड और ओडिशा के कई बड़े रेलवे स्टेशनों पर रुकते हुए चलेगी। ऐसे में ट्रेन का जो डिटेल जारी किया गया है उसके अनुसार ट्रेन नंबर 03404 के साथ जारी शेड्यूल के अनुसार यह ट्रेन सात बजे सुबह में बेंगलुरु रेलवे स्टेशन से रवाना होने के बाद जोलारपट्टी दस बजकर अट्ठारह मिनट पर पहुंचेगी। इसके बाद यह ट्रेन काटपाड़ी के रास्ते रेनीगुंटा रेलवे स्टेशन दो बजकर बीस मिनट पर आएगी, जहां पर कि इस ट्रेन का दस मिनट का रहेगा स्टॉपेज। इसके बाद यह ट्रेन गुडूर रेलवे स्टेशन नेल्लोर के रास्ते ओंगोल रेलवे स्टेशन शाम में छह बजे पहुंचेगी। यहां से खुलने के बाद यह ट्रेन विजयवाड़ा रुकते हुए राजामुंडरी समालकोट के रास्ते विजयनगरम तीन बजकर पचपन मिनट पर सुबह में दूसरे दिन पहुंचेगी, जहां पर कि इस ट्रेन का रहेगा स्टॉपेज दस मिनट के लिए, जिसके बाद यहाँ ट्रेन यहाँ से खुलेगी और टिटलागढ़, केसिंगा, बालागीर के रास्ते संबलपुर रेलवे स्टेशन ग्यारह बजकर तीस मिनट पर सुबह में दूसरे दिन आएगी। यहाँ से खुलने के बाद यह ट्रेन झारसुगुड़ा एक बजकर दस मिनट पर दोपहर में और राउरकेला दो बजकर तीस मिनट पर पहुंचेगी। राउरकेला से खुलने के बाद यह ट्रेन चक्रधरपुर, पुरुलिया, जयचंडी पहाड़ के रास्ते आसनसोल रेलवे स्टेशन दूसरे दिन आठ बजकर दस मिनट पर रात में पहुंचेगी। इसके बाद यह ट्रेन चितरंजन होते हुए मधुपुर नौ बजकर चौवन मिनट पर और जसीडीह दस बजकर तेईस मिनट पर आएगी। जसीडीह से खुलने के बाद यह ट्रेन झाझा के रास्ते चलेगी, जहां पर कि क्यूल यह ट्रेन एक बजे मध्यरात्रि दूसरे दिन पहुंचेगी। इसके बाद यह ट्रेन अभयपुर, जमालपुर, सुल्तानगंज, भागलपुर, कहलगांव, साहिबगंज होते हुए मालदा टाउन को जाएगी। चौबीस सौ पचासी किलोमीटर का यह ट्रेन सफर तय करेगी, जो कि यह ट्रेन तीसरे दिन आठ बजे सुबह में अपना गंतव्य पूरा करेगी। यह वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताएं। नई ट्रेनों के लेटेस्ट अपडेट के लिए हमारे इस चैनल को करें।